Welcome back to Rediscover Info channel. दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे Dharwad की कदीम British ज़माने की म्युनिसिपैलिटी की Building. देखिए किस तरह खूबसूरत एक बाग इस इमारत के सामने मौजूद है। आइए अब चलें अंदर। जैसे हमने इस Building को एंटर किया तो हम, हमने देखा कि यहाँ म्युनिसिपल वर्कर्स एहतजाज कर रहे थे, उनकी कुछ मांगें थी। चलिए अब इस Building को हम बाहर से चौ तरफ से देखें। पहले हम आपको बाहर का मंज़र दिखाएंगे। देखिए इस Building का आर्किटेक्चर कितना खूबसूरत है। ये आर्किटेक्चर इंडो सैरासेनिक और विक्टोरियन आर्किटेक्चर ये दोनों का मिलन है। इस इमारत को बिल्कुल एक महल के शक्ल में बनाया गया है। देखिए इस इमारत में आपको आर्च विंडोज़, बालकनीज और वाटर ड्रेनेज पाइप्स नज़र आ रहे हैं। देखिए ये है विंडोज़ और देखिए ये वाला जो आपने ऊपर देखा ये कि आर्च स्टोन है जिस पर इस इमारत का बुनियादी ढांचा बैलेंस करता है। चलिए इसी तरह हम आगे बढ़ते रहें। दोस्तों, हम आपको इस म्युनिसिपैलिटी की तारीख भी ज़रूर बताएंगे, आप हमारे साथ बने रहिए। यहाँ पर इस इमारत में फिलवक्त रिनोवेशन का काम जारी है।
देख सकते हैं आप, कहीं पर, कहीं कहीं पर आपको मलबा गिरा हुआ नज़र आ रहा है। बहुत जल्द ये रिनोवेशन का काम पूरा हो जाएगा। अब हम हैं बिल्डिंग के सदर्न एंड में। देखिए ये आर्च विंडोज़ और इस इमारत को चारों तरफ से अलग-अलग एंट्रेंस मौजूद है जो छोटे हैं। अब आगे बढ़ते हुए हम जा रहे हैं मेन बिल्डिंग की तरफ। देखिए ये बालकनीज की आर्च स्टोन्स, ये वाला जो मेन डोर है। आइए चलें अंदर की तरफ। इस बिल्डिंग को भी गच से यानी मोर्टार से बांधा गया है। देखिए ये बिल्डिंग का ये सीलिंग, यहाँ पर लोहे के गर्डर्स का भी इस्तेमाल हुआ है। अब चलें अंदर की तरफ। देखिए इस बिल्डिंग में भी कितना वेंटिलेशन का ख्याल रखा गया है। देखिए आपको स्टील का गर्डर साफ-साफ नज़र आ रहा है। अभी देखिए इस बिल्डिंग इस वक्त रिनोवेशन के स्टेज में चल रही है। बहुत जल्द रिनोवेशन का काम मुकम्मल हो जाएगा। चलिए दोस्तों, अब हम Dharwad की म्यूनसिपैलिटी के इस तारीख़ को समझते हैं। इस इमारत की बुनियाद सन अठारह सौ सत्तावन यानी जब हिंदुस्तान की पहली जंग आज़ादी सर आलम पर थी उस वक्त रखी गई थी। इस बिल्डिंग को बनाने एक लंबा अरसा लगा। ठीक एक साल के बाद और एक इमारत Hubli में भी बनाई गई, लेकिन वो इमारत Dharwad वाली म्युनिसिपल बिल्डिंग उतनी शानदार नहीं है। और उन्नीस सौ बासठ में Hubli और Dharwad को इंटीग्रेट यानी दोनों को मिलाकर एक corporation बनाया गया।
जब Dharwad की म्यूनसिपैलिटी बनी थी तो यहाँ यहाँ के मकामी कमिश्नर्स, British कमिश्नर्स इसकी सरपरस्ती किया करते थे और साथ में यहाँ के मकामी लीडर जो इंतखाबात से चुने जाते थे, यानी काउंसिलर्स भी मौजूद थे। इस वक्त Hubli Dharwad municipal corporation के jurisdiction में 218 sq km एरिया आता है, जो Hubli और Dharwad सिटी का कंबाइंड एरिया है। अभी डिमांड चल रहा है कि Hubli और Dharwad ये दोनों बाइफरकेट हो जाए, क्योंकि ऐसे आवाम की मांग चल रही है, क्योंकि डेवलपमेंट फंड का ज़्यादा हिस्सा Hubli को जाता है। अभी आपने देखा होगा कि इसी कैंपस में एक कल्चरल हेरिटेज म्यूज़ियम भी मौजूद है। आप लोग इसे कभी भी विज़िट कर सकते हैं, लेकिन इसका टाइमिंग जो है सुबह नौ से शाम पाँच बजे तक होता है। इस मौजू पर आपको वीडियो कैसे लगा, आप अपनी राय हमें अपने कमेंट्स में ज़रूर बता सकते हैं। हमें आपके कमेंट्स का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा ताकि हम अपने चैनल को और भी बेहतर बना सकें। हमारी आपसे इल्तिजा है कि आप Rediscover Info चैनल को ज़रूर subscribe करें ताकि ऐसी और इंफॉर्मेटिव वीडियोस हम आपके तक पहुंचाते रहें। फिर मिलेंगे, बाय, अल्लाह हाफिज़। तब तक के लिए टेक केयर।